ऐसा भूल कर भी मत करना। भारतीय टीम को इंग्लिश कोच brendonmccullum ने डराया, स्पिन को लेकर Plan B बताया। तो भैया आप सभी को पता है कि जो पांच मैचों की टेस्ट श्रृंखला है उसका आगाज बैज बॉल तरीके से इंग्लैंड ने किया और पहला मुकाबला ऐतिहासिक जीत दर्ज करते हुए अपने नाम 28 रनों से कर लिया। क्योंकि अगर हम बात करें ऐतिहासिक जीत की तो भारतीय सरजमी पर अभी तक पहली पारी में 100 रनों से ज्यादा पीछे रहने के बाद किसी भी विदेशी टीम ने यहां पर जीत अर्जित नहीं की थी, लेकिन बैज बॉल का प्रदर्शन दिखाते हुए brendonmccullum की अगुवाई वाली इंग्लैंड टीम ने यहां पर इतिहास रच के दिखा दिया और भारतीय टीम को 28 रनों से पहले मुकाबले में मात दे दिया। तो अब दूसरे मुकाबले से पहले इंग्लिश कोच पूरी तरीके से तैयार हैं, सतर्क हैं, चुस्त हैं, तैनात हैं और उन्होंने भारतीय टीम को बड़ा statement देते हुए, डराते हुए आगाह कर दिया है कि भैया ऐसा बिल्कुल मत करना, नहीं तो फिर लेने के देने हो जाएंगे, देने पड़ जाएंगे आपको और चीजें बिगड़ सकती हैं। जैसा हमने हैदराबाद में किया था वैसा विशाखापट्टनम में भी कर सकते हैं। अगर हम इंग्लिश टीम के कोच के statement पर नजर डालें कि भैया वो किस तरीके से भारतीय टीम को डरा रहे हैं, उनका Plan B क्या है, आपको उस statement में सब कुछ समझ में आ जाएगा। अगर हम brendonmccullum के statement की बात करें तो उन्होंने कहा, शोएब बशीर अबू धाबी में हमारे साथ कैंप में थे और उन्होंने अपनी प्रतिभा का नजारा प्रैक्टिस मैच में पेश किया। वह ग्रुप में फिट बैठता है। tomhartley की तरह उसके पास भी फर्स्ट क्लास का अनुभव कम है, लेकिन हमें लगता था कि उसकी स्किल हमारी यहां मदद कर सकती है। बशीर आने वाले टेस्ट की कैलकुलेशन में है। अगर विकेट उसी तरह स्पिन करता है जैसा पहले टेस्ट में देखा था तो सीरीज में हम चार स्पिनर या उस संयोजन के साथ उतरने में नहीं डरेंगे जिसके साथ हम हैदराबाद में खेले थे। तो ये भैया इंग्लिश कोच brendonmccullum का दूसरे टेस्ट मुकाबले से पहले बड़ा statement आया है कि ये जो अभी तक आपने बैज बॉल बैज बॉल सुना था, अब स्पिन बॉल भी देख सकते हैं। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि इंग्लैंड टीम भी अगर पिच स्पिनरों के मुफीद रही, पहले दिन से टर्न देखने को मिला, हैदराबाद वाली पिच रही, तो विशाखापट्टनम में चार चार स्पिनरों के साथ उतर सकती है। जो चार स्पिनर हैं इंग्लैंड टीम के वो हो जाएंगे tomhartley, Jack Leach, Rehan Ahmed और भैया चौथे स्पिनर जो जुड़ चुके हैं इस कैंप में इंग्लैंड टीम के, वीजा इशू के कारण पहले मुकाबले में उपलब्ध नहीं थे, शोएब बशीर, वो भी खेल सकते हैं, वो भी संयोजन में है।
और सबसे बड़ी बात कि उनके पास भी स्किल सेट है, हालांकि first class first class cricket बहुत ज्यादा नहीं खेला हुआ है। तो brendonmccullum पूरी तैयारी के साथ उतरे हैं। Plan B भी उनका तैयार है कि स्पिन टू विन अगर रहा, पहले दिन से टर्न हुआ, तो आप अगर चार स्पिनरों के साथ उतरने के लिए तैयार हैं तो भैया इंग्लैंड की सेना भी चार चार स्पिनरों के साथ उतरने के लिए तैयार है और स्पिन टू विन के साथ हम जाएंगे। अब वो जमाना गया जब इंग्लैंड स्पिन वाली पिचों पर दो दो पेसर, तीन तीन पेसर लेकर खेलती थी। अब तीन तीन स्पिनर वो भी खिलाने के लिए तैयार है, यानी कि हैदराबाद का जो समीकरण बना था उसके साथ भी उतर सकते हैं। और अगर बहुत ज्यादा टर्न हुआ है, हैदराबाद से ज्यादा टर्न देखने को मिला विशाखापट्टनम की पिच पर, बाउंस भी रहा, टर्न भी रहा, हार्ड ट्रैक रही, शार्प टर्न रहा, तो चार चार स्पिनर उनके भी खेल सकते हैं, यानी कि मार्क वुड का पत्ता कट सकता है और शोएब बशीर की एंट्री हो सकती है और चौतरफा भारतीय बल्लेबाजों को स्पिनरों द्वारा घेरा जाएगा। और पहले मुकाबले में आपने नतीजा देखा कि बेन स्टोक्स ने जिस हिसाब से कप्तानी की, अपने युवा स्पिनर को पहले पारी में खूब बैक किया, जमकर उनको गेंदबाजी कराई, पिटने के बावजूद भी tomhartley पर विश्वास जताते हुए दिखे, तो tomhartley ने दूसरी पारी में भैया उनके भरोसे पर खरे उतरते हुए सात विकेट निकाले और ऐतिहासिक जीत भी इंग्लैंड को दर्ज कराई। तो इंग्लैंड टीम कॉन्फिडेंस में है और सभी खिलाड़ी कॉन्फिडेंस से लबरेज हैं। भारतीय टीम के लिए समस्याएं हैं क्योंकि वहां पर राहुल नहीं दिखेंगे, जडेजा नहीं दिखेंगे, Virat Kohli नहीं दिखेंगे, तो पहले से ही भारतीय टीम की बल्लेबाजी कमजोर थी। राहुल और जडेजा के जाने से बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों कमजोर हुई है, अनुभव की कमी हुई है। तो वहीं जो कॉन्फिडेंस से लबरेज इंग्लिश टीम है वो अपनी Plan B तैयार करके भी बैठी है कि भैया स्पिन वाली पिच आप बनाओगे तो खामियाजा आपको भी भुगतना पड़ेगा, हमारे भी स्पिनर तैयार हैं, चुस्त हैं, तैनात हैं और उनके पास भी स्किल सेट है, तो बिल्कुल तैयार है। मुकाबला दिलचस्प होने वाला है। दूसरा मुकाबला दो फेब से होने वाला है, विशाखापट्टनम में होगा और हमें यहां पर भैया पहले दिन से ही टर्न देखने को मिलेगा और दिलचस्प फैसले भी लिए जा सकते हैं दोनों टीमों की तरफ से। rohitsharma भी कुछ ऐसा संकेत दे चुके हैं कि एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि चार चार स्पिनर के साथ उतरा जा सकता है दूसरे टेस्ट में। तो मैक्कलम ने भी वो संकेत बड़ा दे दिया है, स्पिन बॉल का ऐलान कर दिया है कि बैज बॉल तो आपको देखने को मिला ही था, स्पिन बॉल भी देखने को मिल सकता है। तो भैया कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप भी बताइएगा कि मैक्कलम की ये रणनीति आपको कैसी लगी। क्या ये जो चारों थोड़े से स्किल में कम भारतीय गेंदबाजों के हिसाब से स्पिनर हैं, अनुभव में कम भारतीय गेंदबाजों से के, के, के तुलना में ये जो स्पिनर है इंग्लैंड के, ये जलवा दूसरे मुकाबले में भी बिखेर सकते हैं या फिर भारतीय बल्लेबाजों के पास इनका जवाब दूसरे मुकाबले में हमें देखने को मिल सकता है।
तब तक मिलते हैं आपसे अगले रिपोर्ट में। आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।